नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 16 मार्च शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक है Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। कांग्रेसी नेताओं ने बड़ी संख्या में bjp ज्वाइन की। पूर्व सांसद और पूर्व विधायक समेत 35 नेताओं को जयपुर में दी सदस्यता। राजस्थान में मंत्रियों के विभाग बंटवारे में फेरबदल, इन पांच नेताओं को बनाया और पावरफुल। मोदी बोले, देश ने घोषणा कर दी है, अब की बार 400 पार। पश्चिम बंगाल पुलिस का थानेदार रिश्वत लेने पहुंचा राजस्थान, एसीबी ने पचास हजार रुपए लेते धर दबोचा। और जयपुर के अल्बर्ट हॉल का नाम फिर बदलने की चर्चा। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान में आज congress के 35 नेताओं ने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की है। जयपुर में bjp ऑफिस में प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने congress के पूर्व सांसद करण सिंह यादव, पूर्व विधायक परम नवदीप सिंह, पूर्व निर्दलीय विधायक सुरेश टांक, जिला प्रमुख सुशीला कंवर पलाड़ा, congress से चूरू विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी प्रताप पूनिया, अलवर जिला प्रमुख बलबीर छिल्लर और पूर्व विधायक पुखराज गर्ग समेत 35 नेताओं को bjp की सदस्यता ग्रहण करवाई। लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से ठीक पहले राजस्थान की भजनलाल सरकार में शामिल पांच मंत्रियों को और भी ज्यादा पावरफुल बना दिया गया है। शुक्रवार देर रात शासन सचिव सुधीर कुमार शर्मा द्वारा जारी एक नोटिफिकेशन के अनुसार मंत्रियों के विभाग बंटवारे में आंशिक संशोधन करते हुए डेप्यूटी सीएम दिया कुमारी, मंत्री किरोड़ी लाल मीणा, मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर, मंत्री मदन दिलावर और मंत्री अविनाश गहलोत को छह विभागों की जिम्मेदारी सौंपी गई है। डेप्यूटी सीएम दिया कुमारी के पास पहले कुल विभाग मिले थे। इनमें वित्त विभाग, पर्यटन विभाग, कला साहित्य संस्कृति और पुरातत्व विभाग, सार्वजनिक निर्माण विभाग, महिला और बाल विकास विभाग, बाल अधिकारिता विभाग शामिल थे। लेकिन 15 मार्च को उन्हें पंचायती राज के अधीनस्थ महिला एवं बाल विकास विभाग का स्वतंत्र प्रभार भी सौंप दिया गया है। यानी दिया कुमारी के पास अब कुल सात विभाग होंगे। प्रधानमंत्री narendra modi ने तेलंगाना के नगर कुरनूल में सार्वजनिक बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि आज देश में 2024 के चुनाव का बिगुल बजने जा रहा है। टीवी वाले बता रहे हैं कि अब से कुछ ही देर बाद दिल्ली में चुनाव की तारीखों का ऐलान हो जाएगा, लेकिन तारीखों के औपचारिक ऐलान के पहले ही देश की जनता ने देश के नतीजों का ऐलान कर दिया है। देश ने घोषणा कर दी है कि अब की बार 400 पार। मोदी ने कहा, तेलंगाना में विधानसभा के चुनाव के दौरान मैं यहां आया था, तब मैंने देखा था कि जनता के दिल और दिमाग में बीआरएस के खिलाफ इतना गुस्सा था और उसका नतीजा भी हमने देखा है कि उसका क्या हाल हुआ है। अब तेलंगाना के लोगों ने मोदी को फिर से वापस लाने का फैसला सुना दिया है। झुंझुनू एसीबी की टीम ने पश्चिम बंगाल पुलिस के उपनिरीक्षक स्वप्न कुमार राय को पचास हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। थानेदार दुष्कर्म के आरोपी को गिरफ्तार नहीं करने की एवज में रिश्वत लेते पकड़ा गया है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के एएसपी इस्माइल खान ने बताया कि परिवादी की ओर से एसीबी में शिकायत दी गई थी कि उसके खिलाफ पश्चिम बंगाल के नेहटी पुलिस थाने में दुष्कर्म का केस दर्ज है। इस मामले में गिरफ्तार नहीं करने की एवज में पश्चिम बंगाल के बैरकपुर पुलिस कमिश्नरेट के नेहटी थाने के सब इंस्पेक्टर की ओर से एक लाख रुपए रिश्वत की मांग की जा रही थी। इस प्रकरण में गिरफ्तार नहीं करने के एवज में पश्चिम बंगाल के बैरकपुर पुलिस कमिश्नरेट के नेहटी थाने के सब इंस्पेक्टर की ओर से एक लाख रुपए की रिश्वत की मांग की जा रही है।
उप निरीक्षक ने आरोपी से उसे गिरफ़्तार नहीं करने के एवज में बतौर रिश्वत एक लाख रुपए की मांग की थी, लेकिन बाद में पचास हज़ार रुपए लेने पर राज़ी हो गया। आरोपी परिवादी की शिकायत के बाद एसीबी ने उसे पचास हज़ार रुपए लेते रंगे हाथों गिरफ़्तार किया है। जयपुर के रामनिवास बाग स्थित अल्बर्ट हॉल का नाम बदलने की चर्चा हो रही है। सूत्रों के मुताबिक राजस्थान सरकार अब अल्बर्ट हॉल का नाम बदलकर राम द्वार कर सकती है। इसकी घोषणा शनिवार को संभव है। दरअसल शनिवार को लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद आचार संहिता लागू हो जाएगी। सरकार इसके नाम की पहले ही घोषणा कर सकती है। सूत्रों की माने तो अल्बर्ट हॉल के नाम बदलने की तैयारी पूरी हो चुकी है। केंद्र की मुहर लगते ही बदले हुए नाम की घोषणा हो सकती है। उत्तर प्रदेश के आईएएस अफसर नवनीत सहगल को प्रसार भारती का अध्यक्ष बनाया गया है। भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की तरफ़ से जारी किए गए ऑर्डर में तत्काल प्रभाव से तीन साल के लिए नियुक्त किए जाने पर पदभार ग्रहण करने के निर्देश दिए गए हैं। राजस्थान में गर्भवती महिलाओं को सोनोग्राफी के लिए अब भटकना नहीं होगा। शिशु मृत्यु दर में भी कमी लाई जा सकेगी। इसके लिए सरकार मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य माँ वाउचर योजना लागू करने जा रही है। फ़िलहाल पायलट प्रोजेक्ट के तहत इसे बारह भरतपुर और फलौदी में लागू किया गया है। अप्रैल में इसे पूरे प्रदेश में लागू किया जाएगा। इसमें गर्भवती महिलाओं को क्यूआर कोड आधारित ई वाउचर मिलेगा। उस वाउचर को देकर किसी भी निजी सेंटर में भी सोनोग्राफी कराई जा सकेगी। प्रदेश में तीन लाख गर्भवती महिलाओं को लाभ मिल सकेगा। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मेडिकल शिक्षा सुब्रा सिंह के अनुसार प्रदेश में जिन सरकारी अस्पतालों में सोनोग्राफी की सुविधा नहीं है, उन क्षेत्रों में निजी सोनोग्राफी केंद्रों पर दूसरी या तीसरी तिमाही में कम से कम एक जाँच निःशुल्क करवाने की योजना लाई गई है। राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje की चुप्पी से सियासी जानकार हैरान है। तरह तरह की अटकलें लगा रहे हैं। कुछ का कहना है कि vasundhara raje सही मौके के इंतज़ार में हैं, इसलिए मौन धारण किए हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि vasundhara raje ने लोकसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया, जबकि एमपी के पूर्व सीएम विधानसभा सदस्य होते हुए भी लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। राज्य की परंपरागत सीट झालावाड़ से उनके बेटे दुष्यंत सिंह चुनाव लड़ रहे हैं। सियासी जानकारों का कहना है कि गरमाए विषयों पर नहीं, वसुंधरा के नहीं बोलने को लेकर हमेशा की तरह इस बार भी कई मायने निकाले जा रहे हैं। दौसा से गंगापुर सिटी ट्रेन का सपना पूरा हो गया है। 26 साल बाद रेलवे लाइन का कार्य पूरा होने के बाद ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। पहली बार आठ डिब्बों की डेमो ट्रेन का संचालन किया गया है। ये ट्रेन दौसा से 11 स्टेशनों पर ठहराव के साथ पचानवे किलोमीटर का सफ़र तय कर लगभग साढ़े तीन घंटे में पूरा करेगी। ये ट्रेन अजमेर से दौसा तक चलती थी। अब इसका विस्तार करके गंगापुर सिटी तक बढ़ाया गया है, जो सप्ताह में छह दिन चलेगी। शनिवार को सांसद जसकौर मीणा और डीआरएम विकास पुरवार ने डेमो ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। आईपीएल 2024 का आगाज़ 22 मार्च से होने जा रहा है। बीसीसीआई ने लोकसभा चुनाव के मद्देनजर अभी तक आईपीएल के पहले चरण के शेड्यूल की घोषणा की है। पहले चरण में 7 अप्रैल तक भारत में 21 मैच खेले जाने हैं। हालाँकि सत्रहवें सीज़न के दूसरे चरण का आयोजन भारत से बाहर हो सकता है। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान शनिवार को होना है, जिसके बाद बीसीसीआई इस संबंध में बड़ा फैसला ले सकता है।
सरकारी विभागों के कार्यालय उधारी की बिजली से रोशन हो रहे हैं। आम उपभोक्ताओं का यदि दस हजार रुपये भी बकाया है तो डिस्कॉम की टीम बिजली कनेक्शन काटने पहुंच जाती है। स्थिति यह है कि सरकारी विभागों में झालावाड़ जिले में करीब तीस करोड़ रुपए बकाया होने के बाद भी इनके बिजली कनेक्शन चालू हैं, जबकि वसूली अभियान के दौरान दर्जनों कनेक्शन काटे गए थे। हालांकि ज्यादातर ने बिल जमा कर अपने कनेक्शन फिर से जुड़वा लिए हैं, फिर भी डिस्कॉम ये सख्ती सरकारी विभागों पर नहीं दिखा पा रहा है। जालौर जिले में लोकसभा चुनाव को लेकर समावेशी एवं सहभागी चुनाव के तहत जालौर व सांचौर जिले की पांचों विधानसभाओं में आठ आठ महिला, युवा प्रबंधित और एक दिव्यांगों द्वारा विशेष मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें महिला, युवा और दिव्यांग मतदाता की समस्त प्रक्रिया संपन्न करवाएंगे। उप जिला निर्वाचन अधिकारी शिवचरण मीणा ने बताया कि भारतीय निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार समावेशी और सहभागी चुनाव के तहत महिलाओं, दिव्यांगों और युवाओं आदि सभी श्रेणियों के मतदाताओं और सामान्य श्रेणी के मतदाताओं के बीच मतदाता जागरूकता पैदा करने के लिए जालौर व सांचौर जिले की पांचों विधानसभाओं में आठ आठ महिलाओं, युवाओं और एक दिव्यांग द्वारा विशेष प्रतिबंधित मतदान केंद्र की व्यवस्था की गई है। धौलपुर में सफाई कर्मी हड़ताल पर होने के चलते सफाई व्यवस्था ठप हो गई है। सफाई व्यवस्था के लिए नगर परिषद की ओर से लाखों का बजट हर महीने खर्च होता है, जिससे शहर की जनता को गंदगी के बीच न रहना पड़े। सफाई व्यवस्था के लिए नगर परिषद की ओर से लाखों का बजट जाता है, लेकिन सफाई कर्मी हड़ताल पर होने के चलते सफाई व्यवस्था चौपट हो गई है। उदयपुर जिले के मावली क्षेत्र के लोगों की पेयजल और सिंचाई के पानी को लेकर बरसों से चली आ रही समस्या का अब जल्द ही समाधान होने वाला है। क्षेत्रीय सांसद सीपी जोशी की कोशिश रंग लाती दिख रही है। मुख्यमंत्री भजनलाल के निर्देश पर जिला कलेक्टर अरविंद पोसवाल ने डीएमएफटी के तहत बांध में उदय सागर का पानी डाइवर्ट करने की जल संसाधन विभाग द्वारा तैयार की गई 190 करोड़ की डीपीआर को स्वीकृति प्रदान कर दी है। सरकार एक और पशुपालकों की खुशहाली के लिए गांव को सहकारी डेयरी से जोड़ने पर जोर दे रही है। वहीं सवाई माधोपुर करौली जिला दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ से 25 प्रतिशत गांव ही संबद्ध है। डेयरी संघ कार्य क्षेत्र के 1710 गांवों में से महज तीन सौ अठहत्तर गांवों में पशुपालकों को डेयरी उद्योग से जोड़ सका है। ऐसे में सवाई माधोपुर, करौली और गंगापुर सिटी जिले में महज इकसठ दुग्ध उत्पादक समिति ही डेयरी को दूध की आपूर्ति दे रही है। डेयरी संघ से वंचित गांव के पशुपालकों को राज्य सरकार के अनुदान और आरसीडीएफ की योजनाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।